हेलो फ्रेंड्स, मैं sk saini maic group में एक बार और आपका स्वागत है। और आज हम लोग 12 Geography classes के अंतर्गत जनसंख्या संगठन का अध्ययन करेंगे। इसका एक पार्ट इसके पहले वाले वीडियो में हम इसको देख चुके हैं और उसका सेकेंड पार्ट हम लेकर के आए हैं। तो यहाँ पे देखते हैं population composition का पहले बेस हम जानते हैं कि जनसंख्या संगठन का क्या आधार होता है और किस आधार पे हम जनसंख्या संगठन को बांटते हैं और उसका हम अध्ययन करते हैं। तो देखते हैं इसको हम बांट करके एक कम समय में हम आपको बताने वाले हैं कि इसका क्या आधार है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि लिंग संगठन, लिंग संगठन, लिंग संगठन जो हम इसका अध्ययन करेंगे। फिर इसका आता है आयु संरचना, आयु संरचना। उसके बाद आता है आयु लिंग पिरामिड, आयु लिंग पिरामिड, आयु लिंग पिरामिड। उसके बाद आता है स्वास्थ्य, यानी हम कह सकते हैं ग्रामीण नगरीय संगठन, ग्रामीण नगरीय संगठन कह सकते हैं, ग्रामीण नगरीय संगठन। उसके बाद आता है व्यावसायिक संरचना, या हम कह सकते हैं साक्षरता का भी अध्ययन कर सकते हैं, साक्षरता। उसके बाद हम कह सकते हैं व्यावसायिक, व्यावसायिक संरचना, व्यावसायिक संरचना। उसके बाद एक और भी आता है जिसको हम स्वास्थ्य का भी अध्ययन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं कि यानी जनसंख्या संगठन का ये विभिन्न आधार है और इसी आधार पे हम किसी देश की जनसंख्या का अध्ययन करते हैं, उसके विकास की बात करते हैं, क्योंकि हर जो सिस्ट, ये जो आधार है वो अलग-अलग है। यानी इसी आधार पे हम जिस जहाँ पे लिंग अनुपात अच्छा होगा वो देश विकास की तरफ अग्रसर होगा, आयु संरचना अच्छी होगी, या आयु लिंग पिरामिड उसका अच्छा होगा, या ग्रामीण नगरीय संगठन जो है उसका बेस अच्छा होगा, या साक्षरता या व्यावसायिक संरचना। यानी इसी आधार पे हम जनसंख्या संगठन का अध्ययन करते हैं, या हम कह सकते हैं जनसंख्या संगठन के अंतर्गत आने वाले यह कौन-कौन से बेस हैं, कौन-कौन से आधार हैं। तो हम देख सकते हैं लिंग संगठन, आयु संरचना, आयु लिंग पिरामिड और ग्रामीण नगरीय संगठन, साक्षरता और व्यावसायिक संरचना। तो इसके बाद हम देखते हैं कि संगठन का लिंग अनुपात का हम अध्ययन करते हैं। ये लिंग अनुपात क्या होता है इसको हम जानने का प्रयास करते हैं। लिंग अनुपात विश्व स्तर पे या भारत स्तर पे या कुछ ऐसे अलग-अलग देशों का अलग-अलग अनुपात नापने का उनका आधार है। यानी हम लिंग अनुपात ये देख सकते हैं कि प्रति एक हजार, प्रति एक हजार हम पुरुषों पर स्त्रियों, स्त्रियों के संख्या के अनुपात को, अनुपात को हम क्या कहते हैं? लिंग अनुपात कहते हैं, लिंग अनुपात कहते हैं, अनुपात कहते हैं। देखिए, यानी एक हजार पुरुषों पर स्त्रियों की संख्या के अनुपात को हम लिंग अनुपात कहते हैं। यानी हम कह सकते हैं कि एक हजार, एक हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या कितनी है, उसी को हम जैसे मान लीजिए एक हजार पुरुष पे नौ सौ नब्बे स्त्रियां हैं, नौ सौ नब्बे स्त्रियां हैं, तो इसी को हम कहते हैं लिंग अनुपात। तो समझ में आ गया होगा कि लिंग संगठन के अंतर्गत एक हजार पुरुषों पर स्त्रियों के संख्या के अनुपात को हम लिंग अनुपात कहते हैं। जैसे मैंने बताया एक हजार पुरुष पे नौ सौ नब्बे स्त्रियां हैं, इसी को हम लिंग अनुपात कहते हैं। तो आइए कम समय में हम लिंग अनुपात को मापने का सूत्र भी बता सकते हैं कि पार्ट वन में हमने इसका जिक्र किया है, ये समझ गए होंगे कि लिंग अनुपात क्या है। तो सबसे पहले हमने लिंग अनुपात का अध्ययन किया। इसके बाद हम देखते हैं कि विभिन्न देशों में लिंग अनुपात को नापने की विधियां क्या है। तो सबसे पहले हम आपको देखते हैं कि भारत में लिंग अनुपात को कैसे मापते हैं। तो भारत की हम बात करते हैं, भारत में हम लिंग अनुपात, लिंग अनुपात का सूत्र क्या है, कैसे मापते हैं। तो हम देखते हैं कि पुरुष की संख्या बटे महिलाओं की संख्या गुणे एक हजार। हम कह सकते हैं पुरुष की संख्या बटे महिला की संख्या यानी स्त्री की संख्या गुणे एक हजार। यानी हम कह सकते हैं कि ये भारत की बात करते हैं, भारत में लिंग अनुपात के मापने के जो सूत्र है वो ये है पुरुष की संख्या बटे महिला की संख्या गुणे एक हजार। यानी हम कह सकते हैं एक हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या कितनी है, इसी को हम भारत में लिंग अनुपात कहते हैं। और लिंग अनुपात के मापने का यह सूत्र है, भारत में इसी तरह से मापा जाता है। पुरुषों की संख्या ऊपर होती है, महिलाओं की संख्या नीचे होती है। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एक हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या कितनी है, एक हजार पुरुष पर महिलाओं की संख्या कितनी है, इसी को हम कहते हैं लिंग अनुपात। लेकिन कुछ ऐसे भी देश हैं जहां पे लिंग अनुपात को दूसरे व्यवस्था के हिसाब से मापते हैं। अब यही हम देखते हैं कि कुछ देशों में, यहाँ देख सकते हैं एक हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या का अध्ययन किया। कुछ देशों में क्या होता है कि महिलाओं की संख्या, यानी कह सकते हैं स्त्रियों की संख्या यहाँ पे कर देते हैं बटे पुरुषों की संख्या गुणे एक हज़ार, यानी कुछ देशों में इस तरह से भी हम नापते हैं। भारत की बात खत्म करते हैं, यानी स्त्रियों की संख्या बटे पुरुषों की संख्या। भारत में पुरुषों के ऊपर महिलाओं का अनुपात निकाला जाता है, क्योंकि भारत माना जाता है भारत एक पुरुष प्रधान देश है, इसलिए एक हज़ार पुरुषों पे महिलाओं की संख्या कितनी है हम उसका अध्ययन करते हैं। लेकिन विश्व में कुछ ऐसे भी देश हैं जहां पे एक हज़ार स्त्रियों की संख्या पे पुरुषों की संख्या क्या है, यानी हम कह सकते हैं एक हज़ार स्त्रियों पर पुरुषों की संख्या क्या है, इसको हम लिंग अनुपात के भी नाम से जानते हैं। कुछ ऐसे भी देश हैं जहां पे हम सौ की संख्या के आधार पे उसका गणना करते हैं, हम यहाँ एक हज़ार की संख्या के आधार पे गणना करते हैं, या एक हज़ार पे पुरुष की संख्या, एक हज़ार पे महिला की संख्या का अध्ययन करते हैं। तो भारत में एक हज़ार पुरुषों के पीछे महिलाओं की संख्या कितनी है, इसका हम अध्ययन किए। और विश्व में हम ये देखते हैं कि एक हज़ार महिलाओं के पीछे पुरुषों की संख्या कितनी है। तो इस आधार पे किसी देश की हम व्यवस्था को समझ सकते हैं, जान सकते हैं। तो इस तरह से हमने देखा कि लिंग अनुपात के यह सूत्र हैं। लेकिन अमेरिका में लिंग अनुपात के सूत्र को हम दूसरे व्यवस्था से मापते हैं। अमेरिका में यही जो व्यवस्था है, यानी हम कह सकते हैं सौ पुरुषों पे, यानी हम कह सकते हैं न्यूजीलैंड और अमेरिका की जब हम बात करते हैं तो महिलाओं की संख्या सौ पे हम देखे सकते हैं, यानी हम कह सकते हैं कि महिलाओं की संख्या बटे पुरुषों की संख्या गुणे एक हजार, यानी हम कह सकते हैं, चलिए भाई स्त्रियों लिख देते हैं, स्त्रियों की संख्या बटे पुरुषों की संख्या कहाँ पे, अमेरिका में। अमेरिका में हम जनसंख्या के लिंग अनुपात को इस तरह से नापते हैं अमेरिका में। अमेरिका और न्यूजीलैंड में भी हम कह सकते हैं, न्यूजीलैंड, अमेरिका और न्यूजीलैंड में हम कह सकते हैं सौ स्त्रियों पे पुरुषों की संख्या कितनी है, यानी हम कह सकते हैं सौ स्त्रियों पे किसकी संख्या, पुरुषों की संख्या कितनी, सौ स्त्रियों पर, स्त्रियों पर पुरुषों की संख्या कितनी है, इसे हम लिंग अनुपात के भी नाम से जानते हैं। देखिए विभिन्न देशों में अलग-अलग तरीके से लिंग अनुपात को मापने का काम किया जाता है। कहीं पे एक हज़ार पे मापा जाता है तो कहीं पे 100 के अनुपात में मापा जाता है। आइए हम इसको मिटा करके और आगे हम चलने का काम करते हैं। तो हमने देखा कि इस लिंग अनुपात को हम माप रहे हैं, लिंग संगठन क्या होता है, इसको हम मिटा करके पुनः आपको ले चलते हैं वर्ड में लिंग अनुपात क्या है। बहुत सारी बातों को इसके साथ हम जानने का प्रयास करेंगे कि ये क्या होता है। तो सबसे पहले ये जानते हैं कि प्रतिकूल लिंग अनुपात क्या होता है और अनुकूल लिंग अनुपात क्या होता है, इसको जानें। विश्व स्तर की हम बात करते हैं, प्रतिकूल लिंग अनुपात क्या है। लिंग अनुपात को हम दो भागों में बांट देते हैं, प्रतिकूल लिंग अनुपात क्या है और अनुकूल लिंग अनुपात क्या है। प्रतिकूल का मतलब यह होता है कि, कि पुरुषों की, हम कह सकते हैं पुरुषों की संख्या अधिक है महिलाओं से, यानी हम कह सकते हैं महिलाओं से, यानी हम कह सकते हैं कि पुरुषों की संख्या अधिक है और महिलाओं की संख्या कम है, इसको हम प्रतिकूल लिंग अनुपात कहते हैं। यानी कह सकते हैं यहाँ पे जो व्यवस्थाएं हैं वो महिलाओं के प्रति अनुकूल नहीं है, इसीलिए यहाँ पे प्रतिकूल लिंग अनुपात पाया जाता है। हम कह सकते हैं पुरुषों की संख्या महिलाओं से जब अधिक हो तो उसे हम प्रतिकूल लिंग अनुपात कहते हैं। आइए हम एक एग्जाम्पल से समझने का प्रयास करते हैं। जैसे मान लीजिए यहाँ पे 102 पुरुष हों और महिलाओं की संख्या 100 हो, या हम ऐसे कह सकते हैं, मान लीजिए, नहीं नहीं एक मिनट, यहाँ पे 1000 पुरुष हों और महिलाओं की संख्या मान लीजिए 800 हो, महिलाओं की संख्या कम है पुरुषों की अपेक्षा, तो इसको हम प्रतिकूल लिंग अनुपात कहते हैं। ऐसा क्यों कि महिलाओं की संख्या कम है और पुरुषों की संख्या ज़्यादा है, यानी प्रतिकूल लिंग अनुपात के क्या कारण हैं, इसे हम समझने का प्रयास करते हैं। तो प्रतिकूल लिंग अनुपात के जो कारण हैं, प्रतिकूल लिंग अनुपात आप समझ गए हैं, पुरुषों की संख्या महिलाओं से अधिक होता है, पुरुष की संख्या ज़्यादा होता है, महिला की संख्या कम होता है, उसको हम प्रतिकूल लिंग अनुपात कहते हैं। यानी 1000 पुरुष पे 800 महिलाएं हैं। अब ये इसका रीज़न क्या हो सकता है कि पुरुषों की संख्या अधिक है और महिलाओं की संख्या कम है, यानी वहाँ वह देश पुरुष प्रधान देश है जहाँ पे पुरुषों का महत्व अधिक है, महिलाओं का महत्व क्या है, कम है। अब इसके कारण को हम देखते हैं तो स्त्री भ्रूण हत्या, हम कह सकते हैं कि स्त्री भ्रूण हत्या भी एक कारण हो सकता है। हम कह सकते हैं दूसरा, स्त्री शिशु हत्या भी एक कारण हो सकता है। हम कह सकते हैं कि स्त्री घरेलू हिंसा भी एक कारण हो सकता है। हम कह सकते हैं उनकी सामाजिक स्थिति का सही न होना भी यह एक कारण हो सकता है। जहां पे स्त्रियों की संख्या कम है, क्यों, क्या रीजन है कि स्त्रियों की संख्या कम है? तो जहां पे शिशु स्त्री भ्रूण हत्या हो, स्त्री शिशु मृत्यु शिशु हत्या हो, स्त्री घरेलू हिंसा हो, सामाजिक स्थिति का सही न होना, उनकी सामाजिक सुरक्षा की स्थिति अच्छा न होना, ये सब सारे रीजन हो सकते हैं शिशु हत्या होने का कारण, यानी महिलाओं के प्रतिकूल होने का कारण। तो हमने देखा प्रतिकूल लिंग अनुपात क्या होता है, जहां पे पुरुषों की संख्या अधिक होता है और महिलाओं की संख्या क्या होता है, कम होता है। इसको हम मेल फीमेल के भी करके जान सकते हैं। तो देखें अब अनुकूल लिंग अनुपात क्या होता है। अनुकूल लिंग अनुपात क्या होता है? अनुकूल लिंग अनुपात जिस देश में होता है उस देश की आर्थिक स्थिति, सामाजिक स्थिति, नैतिक स्थिति काफी मजबूत होता है। तो इसका रीजन क्या है, यहाँ पे अनुकूल लिंग अनुपात क्या होता है, हम कह सकते हैं कि पुरुषों, एक मिनट, यहाँ पे जो स्त्रियों की संख्या है, स्त्रियों की संख्या अधिक होता है और पुरुषों की संख्या कम होता है। हम कह सकते हैं यानी अगर एक हजार स्त्री है तो नौ सौ पुरुष हैं। इसको हम बोलते हैं अनुकूल लिंग अनुपात। इसको हम बोलते हैं अनुकूल लिंग अनुपात। जहां पे स्त्रियों की संख्या पुरुषों से अधिक होता है उसको हम अनुकूल लिंग अनुपात कहते हैं। ऐसा क्या होता है, वहां पे लिंग भेद नहीं पाया जाता। इसके क्या रीजन है, हम कह सकते हैं वहां पे जो लिंग भेद नहीं पाया जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे स्त्री और पुरुष में कोई अंतर नहीं समझा जाता है, जिसके वजह से अनुकूल लिंग अनुपात पाया जाता है। सामाजिक एवं आर्थिक स्तर ऊंचा होता है उस देश का सामाजिक, सामाजिक एवं आर्थिक स्तर ऊंचा होता है। तो इसको हम बोलते हैं अनुकूल लिंग अनुपात। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हों तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बटन भी दबाइए, जिससे आपको सबसे पहले वीडियो आपको मिल सके। तो देख सकते हैं कि अनुकूल लिंग अनुपात और प्रतिकूल लिंग अनुपात दोनों का हम अध्ययन किए। अब आइए हम देखते हैं कि विश्व में जनसंख्या का जो अनुपात है उसका भी हम अध्ययन करते हैं कि कहाँ पे किस तरह की जनसंख्या है, इसी का हम अध्ययन करेंगे। तो देखते हैं कि जो Europe mahadweep है, Europe mahadweep है, रूस, देखिए रूस के साथ साथ Europe mahadweep में अनुकूल जनसंख्या है, अनुकूल अनुकूल जनसंख्या है। और Asia mahadweep की बात करते हैं, Asia mahadweep की बात करते हैं तो यहाँ पे प्रतिकूल जनसंख्या है, प्रतिकूल जनसंख्या। हम इसीलिए अनुकूल और प्रतिकूल को समझाने का प्रयास किए ताकि आप यहाँ पे किसी तरह से कंफ्यूज न हो। तो रूस के साथ साथ Europe mahadweep में जो जनसंख्या का अनुपात है वो अनुकूल है और Asia mahadweep में बहुत सारे ऐसे देश हैं जहाँ पे जनसंख्या प्रतिकूल स्थिति में है। तो आइए हम जानते हैं कि विश्व में लिंग अनुपात क्या करते हैं। रूस यानी Asia mahadweep की बात करते हैं, अगर इसको एक नंबर पे, इसको दो नंबर पे बात करते हैं तो एक नंबर जो अनुकूल लिंग अनुपात के दृष्टिकोण से देखेंगे तो Asia mahadweep का जो उच्चतम लिंग अनुपात वाला देश है, हम कह सकते हैं उच्चतम लिंग अनुपात यानी high sex ratio वाला जो देश है Asia mahadweep के अंतर्गत Latvia है। Latvia, Latvia है, जहां पे देखिए उच्चतम लिंग अनुपात वाला देश कौन सा है, Latvia है, Latvia है। जहां पे, जहां पे हम कह सकते हैं कि 100 स्त्री पर, सौ स्त्री पर पचासी पुरुष है। बाप रे बाप, देखिए जहाँ पे यह उच्चतम लिंग अनुपात वाला देश के अंतर्गत, ये Europe mahadweep की बात करते हैं। Europe mahadweep में Latvia एक देश है जहाँ पे सौ स्त्रियों पे पचासी पुरुष है, यानी कह सकते हैं पुरुषों की संख्या कम है, महिलाओं की संख्या अधिक है। पुरुषों की संख्या कम है और महिलाओं की संख्या अधिक है। इसका रीजन यही है कि इस देश में महिलाओं की सामाजिक एवं आर्थिक स्तर बहुत ऊंचा है, लिंग भेद यहाँ पे नहीं किया जाता है। और एक और रीजन है कि पुरुषों का उत्प्रवास, हम कह सकते हैं पुरुषों का, पुरुषों का उत्प्रवास यानी दूसरे देश को स्थानांतरित होना, उसके री-, इसके रीजन से, इसके कारण से यहाँ पे पुरुषों की संख्या कम है और महिलाओं की संख्या अधिक है। तो हमने देखा Asia mahadweep के अंतर्गत जो Latvia एक देश है उसमें सौ स्त्रियों पे पचासी पुरुष है, यानी स्त्रियों की संख्या कम है और स्त्रियों की संख्या अधिक है और पुरुषों की संख्या कम है। तो हमने देखा यह Europe mahadweep की बात करते हैं। अब आते हैं Asia mahadweep के अंतर्गत जो निम्नतम जनसंख्या वाला देश है, Asia mahadweep के अंतर्गत कौन ऐसा देश है जहां पे जो जनसंख्या है वो प्रतिकूल है। प्रतिकूल का मतलब ये होता है कि जो महिलाओं की संख्या कम होती है और पुरुषों की संख्या अधिक होती है, इसी को हम प्रतिकूल जनसंख्या कहते हैं। तो Asia mahadweep के अंतर्गत एक देश है sanyukt Arab amirat, जिसको यूएई के भी नाम से हम जानते हैं। यहाँ पे जो लिंग अनुपात है बहुत ही खराब स्थिति में है, यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ पे सौ, सौ स्त्रियों पर तीन सौ ग्यारह पुरुष, या हम ऐसे कह सकते हैं तीन सौ ग्यारह पुरुष पर सौ स्त्रियां, सौ स्त्रियां।
यानी हम कह सकते हैं कि यहाँ पे बहुत असामान्यता है। यहाँ पे sanyukt Arab amirat विश्व में सबसे प्रतिकूल लिंग अनुपात पाया जाता है, जो Asia mahadweep के अंतर्गत आने वाला देश है sanyukt Arab amirat। आप समझ गए होंगे, यानी 311 पुरुष पे 100 महिलाएं हैं, यानी हम कह सकते हैं कि 211 जो पुरुष हैं वो अविवाहित हैं, उनकी शादी नहीं होती है। तो आप सोच लीजिए कि यहाँ पे स्त्रियों की संख्या कितनी कम है। वहाँ पे हो सकता है कि स्त्री भ्रूण हत्या का प्रचलन हो, यहाँ पर स्त्री शिशु हत्या का प्रचलन हो, घरेलू हिंसा की प्रॉब्लम हो, या सामाजिक एवं आर्थिक स्तर महिलाओं के प्रति बहुत निम्न हो। इस रीजन से यहाँ पे जो लिंग अनुपात है पुरुषों की अपेक्षा काफ़ी कम है। यानी कह सकते हैं 311 पुरुष हैं तो 100 स्त्रियां हैं, यानी 211 पुरुष अविवाहित पाए जाते हैं। तो पूरा वीडियो देखिए, बहुत मजा आएगा आपको, जनसंख्या संगठन एकदम आपको समझ में आ जाएगा। आज हम केवल लिंग अनुपात का अध्ययन करते हैं, विश्व संदर्भ में लिंग अनुपात का अध्ययन करते हैं। तो हमने देखा रूप यानी Europe mahadweep में रूस के साथ साथ अनुकूल जनसंख्या पाया जाता है, इसलिए आप देखे होंगे इन दोष, इन देशों का आर्थिक विकास, देश की शिक्षा, देश की स्वास्थ्य वहाँ पे बहुत ही मजबूत है विकासशील देशों की अपेक्षा। विकसित देशों के श्रेणी में ये सब चीज़ें आती हैं। तो हमने देखा ऐसा Asia mahadweep के अंतर्गत। अब एक चीज़ और है कि Asia mahadweep के अंतर्गत आने वाले कौन-कौन से देश हैं जहां की स्थिति बहुत चिंताजनक है। तो हम देख सकते हैं कि sanyukt Arab amirat के साथ-साथ हम कह सकते हैं चीन, हम कह सकते हैं भारत, हम कह सकते हैं पाकिस्तान, हम कह सकते हैं अफगानिस्तान, ये सब जो देश हैं यहाँ पे लिंग अनुपात प्रतिकूल अवस्था में पाया जाता है। यहाँ पे स्त्रियों की संख्या कम है और पुरुषों की संख्या अधिक है, इसलिए इन देशों में अधिकतम कुंवारों की संख्या पाया जाता है। तो हमने देखा कि विश्व संदर्भ में यूरोप और Asia mahadweep की बात हमने किया। आइए इसी के साथ-साथ कुछ और हम जानने का प्रयास करते हैं कि विश्व में अगर हम बात करते हैं कि विश्व में लिंग अनुपात क्या है, तो यहाँ पे देखते हैं कि लिंग अनुपात क्या है। तो एक सौ दो पुरुष पर 100 स्त्रियां हैं। अगर हम पूरे विश्व की बात करते हैं कि विश्व स्तर पे 100 पुरुषों पे स्त्रियों की संख्या क्या है, तो हमने देखा कि 100 पुरुषों पर यानी 102 पुरुष हैं और 100 स्त्रियां हैं, यानी पुरुषों की संख्या अधिक है, स्त्रियों की संख्या कम है। स्त्रियों की संख्या क्या है? कम है। यानी हम कह सकते हैं दो पुरुष अभी भी विश्व स्तर पे हर 100 पुरुष पे हम कह सकते हैं दो जो पुरुष हैं वो अविवाहित हैं, जिनकी शादियां नहीं होती हैं, क्योंकि महिलाओं की संख्या वर्ल्ड लेवल पे दो कम पाया जाता है। यानी 100 पुरुष पे हम 100 स्त्रियों पे 102 पुरुष पे 100 स्त्रियां, सॉरी, यानी 102 पुरुष हैं तो 100 क्या हैं? स्त्रियां हैं। दो का डिफरेंस है, ये दो कंवारे रहते हैं जिनकी शादियां नहीं होती है। इसीलिए कहते हैं कि भाई एजुकेशन लेवल हाई करिए जिससे आपकी भी शादी हो जाए और कोई दिक्कत ना आ जाए, सामाजिक स्तर आपका मजबूत हो। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि विश्व स्तर की जब बात करते हैं तो 102 पुरुष पे 100 स्त्रियां लिंग अनुपात पाया जाता है, जो अगर हम देखें तो प्रतिकूल है, अनुकूल नहीं है। कुछ ही ऐसा देश है जहां पे प्रतिकूल स्थितियां पाई जाती है। अगर आप देखते हैं भारत में जो लिंग अनुपात क्या, केवल स्पेशल भारत की भी बात कर लेते हैं तो नौ सौ, नौ सौ तैंतालीस लिंग अनुपात 943 है, यानी 1000 पुरुष पे 943 स्त्रियां पाई जाती हैं। यहाँ पे स्त्रियों की संख्या 943 से 43 है, 1000 यानी पुरुष पे। तो हमने देखा भारत की बात करते हैं तो भारत में देखेंगे सौ एक हजार पुरुष पे 943 स्त्रियां हैं। अब आइए एक और रिपोर्ट की हम बात करते हैं जो संयुक्त राष्ट्र संघ के द्वारा एक रिपोर्ट पेश किया गया, उस रिपोर्ट का हम अध्ययन करते हैं। जो संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ द्वारा सूचीबद्ध देशों में एक सर्वे किया गया जिसमें एक सौ उनतालीस देशों में, एक सौ उनतालीस देशों में अनुकूल जनसंख्या, अनुकूल लिंग अनुपात है। अनुकूल हम कह सकते हैं अनुकूल लिंग अनुपात पाया गया और 72 देशों में प्रतिकूल लिंग अनुपात पाया गया। यानी हम कह सकते हैं कि अधिकतर देशों में लिंग अनुपात अनुकूल है और कम देशों में लिंग अनुपात प्रतिकूल है। जो बहत्तर ऐसे देश हैं जहां पे लिंग अनुपात प्रतिकूल अवस्था में है, कहने का मतलब है कि स्त्रियों की संख्या कम है, पुरुषों की संख्या अधिक है। तो ऐसे में काफ़ी पुरुष अविवाहित रह जाते हैं, परिवार उनका नहीं बस पाता है। तो आज हमने देखा कि जनसंख्या संगठन यानी population composition का आधार क्या है, किस आधार पे एक देश की अर्थव्यवस्था का हम अध्ययन करते हैं, जिसमें हमने आपको बताया कि लिंग संगठन, आयु संरचना और आयु लिंग पिरामिड और ग्रामीण और नगरीय संगठन, या हम साक्षरता कर सकते हैं या व्यावसायिक संरचना के आधार पे हम जनसंख्या संगठन का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आपको पिरामिड के द्वारा हम समझाने का प्रयास करेंगे। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।